हेलो दोस्तों, Recipes Of Komal में आप लोगों का मैं स्वागत करती हूँ। तो दीपावली आ रही है तो ये तो सभी को पता ही है। तो अगर आप भी कुछ नमकीन बनाने जा रहे हैं तो मेरे तरीके से एक बार इस namak pare की रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और मेरे वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और मेरे वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो एक हमने बाउल ले लिया है और इसमें अब हम डाल लेंगे मैदा। तो करीबन मैंने एक कटोरे के करीब मैदा का इस्तेमाल किया है और एक छोटे कटोरे से मैंने आधा कटोरी के करीब मैंने डाला इसमें आटा। तो ये मैंने गेहूं का आटा ले लिया और इन दोनों को बिल्कुल अच्छे से मिला लिया। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक, आधा छोटा चम्मच के करीब, जिससे हमारा namak para फीका ना लगे। और आधा छोटा चम्मच के करीब मैंने डाला है चीनी। चीनी बिल्कुल ऑप्शनल है, इससे बहुत ही अच्छा कलर आता है namak pare का, तो इसीलिए मैंने इस्तेमाल किया है। और थोड़ा सा ही मैंने डाला है इसमें बेकिंग सोडा, जिससे अगर आप namak pare को 2-3 महीने के लिए स्टोर करना चाहते हैं तो इस तरीके से कर सकते हैं। इससे namak para बहुत दिनों तक क्रंची रहता है। तो इसमें मैंने डाल दिया है थोड़ा सा अजवाइन। तो इसको मैंने अच्छे से हाथों की मदद से क्रश कर लिया था और अच्छे से सभी चीज़ों को मिला लेंगे पहले। अब इसमें मैं डाल रही हूँ कुकिंग ऑयल। तो करीबन मैंने 3 से 4 छोटा चम्मच के करीब मैंने डाला है कुकिंग ऑयल। ये करीबन एक बड़े चम्मच से 1 चम्मच के करीब है। तो इन सभी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिला लिया और देखिए कितने अच्छे से हमारा मैदा सेट होने लगा है। तो अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो ध्यान रखिए पानी थोड़ा थोड़ा ही करके डालें, वरना ये बहुत ही ज़्यादा नर्म हो जाएगी। तो हमें इसे ज़्यादा नर्म नहीं बनाना है, थोड़ा सा आटा को हमें हार्ड ही रखना है। तो मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये देखिए हमारा आटा बिल्कुल अच्छे से गूँथ कर तैयार हो गया। अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो मुझे सब्सक्राइब और लाइक करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। तो ये हमारा आटा बिल्कुल अच्छे से तैयार हो चुका है। तो अब इसकी अब हम एक लोई ले लेंगे। तो जैसे हम रोटी के लिए एक लोई लेते हैं उसी तरीके से हमें लोई लेना है, बस रोटी से हमें डबल लोई लेना है। तो देखिए हमने कुछ इस तरीके का लोई ले लिया है, थोड़ा सा मैंने बड़ा ही रखा है। तो चलिए अब इसे अच्छे से गोल कर लेते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से मैंने इसे गोल कर लिया और थोड़ा सा चपटा भी कर लिया। तो इसे अब हम बेल लेंगे। तो इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा सूखा हुआ मैदा का इस्तेमाल किया है। तो चलिए इसे अब हम बेल लेते हैं। सूखे हुए मैदे लगाने से बिल्कुल अच्छे से हमारा रोटी तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से ये बेल कर तैयार हो चुकी है। तो इससे ज़्यादा मैं इसे अब नहीं बेलूँगी। तो चलिए अब इसे हम कट कर लेते हैं। तो आप चाहे तो इसे चाकू की मदद से भी कट कर सकते हैं, पर मैंने पिज़्ज़ा कटर का इस्तेमाल किया। अगर जो आपके पास ना हो कोई बात नहीं, आप चाकू से भी काट सकते हैं। तो इससे बहुत ईजी तरीके से ये कट जा रही थी, तो इसीलिए मैंने पिज़्ज़ा कटर का इस्तेमाल किया था।
तो ये देखिए मैंने सभी को अच्छे से कट कर लिया है। अब इस साइज से हमें कट कर लेना है। तो ये देखिए मैंने इसको थोड़ा सा तिरछा ही कट किया है, जैसे मार्केट में मिलती है बस मैं उसी तरीके से कट कर रही हूँ। तो आपने बहुत बार मार्केट से तो खाया ही होगा, तो एक बार घर पे उसी तरीके से बना कर देखें। तो ये देखिए मैंने सभी को अच्छे से कट कर लिया और ये देखिए बहुत इजी तरीके से ये सभी निकलने लगी। तो मैं आपको एक एक करके निकाल के दिखा देती हूँ। तो ये देखिए कितने इजी तरीके से ये कट हो गई है। तो इन सभी को अब हम एक कटोरे में निकाल लेंगे। तो ये देखिए मैंने सभी को अच्छे से निकाल लिया है और इस तरीके से मैंने एक प्लेट में निकाल लिया। तो ये देखिए कितना अच्छा सेप हो गया ना। तो ये हमारा namak para बिल्कुल अच्छे से कट होके तैयार हो गया। तो चलिए इसे अब हम झटपट से तैयार कर लेते हैं। तो इसे अभी हमें डीप फ्राई करना है, तो चलिए फिर इसे डीप फ्राई कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारी कढ़ाई में पहले से ही थोड़ा सा कुकिंग ऑयल रह गया था, तो इसी में मैंने थोड़ा और कुकिंग ऑयल मिला लिया है। तो ये करीबन 250 ग्राम के करीब है और कुकिंग ऑयल धीरे धीरे गर्म होने लगी है। तो हमें इसे ज़्यादा गर्म नहीं करना है, थोड़ा सा ही गर्म रहे तो आपको इसमें डाल देना है सारे namak pare को। और ध्यान रखें इसका फ्लेम बिल्कुल लो से मीडियम ही रखें, जिससे ये बिल्कुल अच्छे से अंदर से क्रिस्पी और ऊपर से बहुत ही अच्छा गोल्डन कलर आ जाए। तो ये देखिए इसका धीरे धीरे कलर चेंज होने लगा है। अगर जो इसकी रेसिपी आप लोगों को अच्छी लग रही हो तो एक लाइक और एक सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। तो ये देखिए धीरे धीरे इसका कलर बिल्कुल अच्छे से चेंज होने लगा है। तो इसे अब हम एक दो बार इस तरीके से पलट लेंगे, जिससे दोनों तरफ से बिल्कुल अच्छे से इसका कलर आ जाए और क्रिस्पी सा तैयार हो जाए। तो ये देखिए ये बनकर बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गई। तो इसको बनने में ज़्यादा से ज़्यादा आपको 5 मिनट का समय ही लगेगा। तो ये देखिए हमारा बिल्कुल अच्छे से namak para तैयार हो गया है। तो इसको अब हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो अगर जो आप भी चाहते हैं दीपावली में कुछ नमकीन बनाना, तो मेरे तरीके से एक बार इस namak pare को बनाकर देखें, काफ़ी टेस्टी और काफ़ी क्रंची है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए गाइस बाय बाय।